Gyan the treasure में आपका स्वागत है। आप हमारा दूसरा चैनल अन्नपूर्णा फूड और the divine मंत्रा भी देखिएगा, अच्छा लगेगा आपको। हम आपको बताने जा रहे हैं एक अद्भुत मंदिर सिमसा माता का रहस्य, जहां फर्श पर सोने से संतान की प्राप्ति होती है। हमारा देश है और हम देवी देवताओं पर विश्वास भी करते हैं, और हमारा देश भारत एक ऐसा अद्भुत देश है जहां आज भी कई बातें ज्ञान विज्ञान के परे हैं और कई बार तो घटनाएं ऐसी होती हैं कि विश्वास करना भी मुश्किल हो जाता है। पर कहते हैं ना, कई बार इंसानी बुद्धि भी कुछ वस्तुओं की तरह तह तक नहीं जा सकती है और सभी तर्क व्यर्थ सिद्ध हो जाते हैं और अंत में हमें जो दिखता है उन पर भरोसा करना पड़ता है। इसी कड़ी में हम आपको बताने वाले हैं आज एक अद्भुत मंदिर का रहस्य, जिसे जानकर आप सोचने पर मजबूर हो जाएंगे कि क्या सच है और क्या झूठ है। यहाँ फर्श पर सोने से निसंतान महिलाओं को संतान की प्राप्ति होती है। हिमाचल के मंडी जिला की लड़बड़ोल तहसील के सिमस गांव में एक देवी का मंदिर ऐसा है जहां पर निसंतान महिलाओं के फर्श पर सोने से संतान की प्राप्ति होती है। नवरात्रों में हिमाचल के पड़ोसी राज्य पंजाब, हरियाणा और चंडीगढ़ से ऐसी सैकड़ों महिलाएं इस मंदिर की ओर रुख करती हैं जिन्हें संतान नहीं होती है। हिमाचल प्रदेश के मंडी जिले के लड़भड़ोल तहसील के सिमस नामक खूबसूरत स्थान पर स्थित माता सिमसा मंदिर दूर दूर तक प्रसिद्ध है। माता सिमसा या देवी सिमसा को संतान दात्री के नाम से भी जाना जाता है। हर वर्ष यहाँ निसंतान दंपत्ति संतान पाने की इच्छा लेकर माता के दरबार में आते हैं। नवरात्रों में होने वाले इस विशेष उत्सव को स्थानीय भाषा में सलिंद्रा कहा जाता है। सलिंद्रा का अर्थ है स्वप्न, स्वप्न आना होता है उसका मतलब। नवरात्रों में निसंतान महिलाएं मंदिर परिसर में डेरा डालती हैं और दिन रात मंदिर के फर्श पर सोती हैं। ऐसा माना जाता है कि जो महिलाएं माता सिमसा के प्रति मन में श्रद्धा लेकर इस मंदिर में आती हैं, माता सिमसा उन्हें स्वप्न में मानव रूप में या प्रतीक रूप में दर्शन देकर संतान का आशीर्वाद प्रदान करती है। वहाँ पे माता का आसन और पूजा स्थल भी बना हुआ है। और मंदिर में जब आप सोते हैं तो जो स्वप्न आते हैं वो सांकेतिक होते हैं। मान्यता के अनुसार यदि कोई महिला स्वप्न में कोई कंदमूल या फल प्राप्त करती है तो उस महिला को संतान का आशीर्वाद मिल जाता है। देवी सिमसा आने वाली संतान के लिंग निर्धारण का भी संकेत देती है। जैसे कि यदि किसी महिला को अमरूद का फल मिलता है तो समझ लें कि लड़का होगा। अगर किसी को स्वप्न में भिंडी प्राप्त होती है तो समझे कि संतान के रूप में लड़की प्राप्त होगी। यदि किसी को धातु, लकड़ी या पत्थर की बनी कोई वस्तु प्राप्त हो जाती है तो समझा जाता है कि उसके संतान नहीं होंगे। कहते हैं कि निसंतान बने रहने का स्वप्न प्राप्त होने के बाद भी यदि कोई औरत अपना बिस्तर मंदिर परिसर से नहीं हटाती है तो उसके शरीर में खुजली भरे लाल लाल दाग उभर आते हैं, उसे मजबूरन वहां से जाना पड़ता है।
संतान प्राप्ति के बाद लोग अपना आभार प्रकट करके वहाँ पे आते हैं और सगे संबंधियों और कुटुंब के साथ मंदिर में आते हैं। यह मंदिर बैजनाथ से 25 किलोमीटर तथा जोगिंद्र नगर से लगभग 50 किलोमीटर दूरी पर स्थित है। सिमसा माता मंदिर के पास एक बहुत प्रसिद्ध पत्थर है। इस पत्थर को दोनों हाथ से हिलाना चाहो तो ये नहीं हिलेगा और आप अपने हाथ की सबसे छोटी उंगली से इस पत्थर को हिलाओगे तो हिल जाएगा। तो धन्यवाद। आप हमारे चैनल पर सब्सक्राइब करें और अपने कमेंट दीजिए। धन्यवाद।